Hello everyone, guys, my name is Vineet Kankre and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. दोस्तों, जब भी किसी एग्जाम्स के बाहर स्टूडेंट आते हैं और जब उनको पूछा जाता है एग्जाम कैसे हुई, मेजॉरिटी स्टूडेंट बोलते हैं अच्छी हुई, बहुत सौ का रिजल्ट अच्छा भी आता है, लेकिन बहुत सौ का रिजल्ट जो वो चाहते थे वैसे नहीं आता है। हालांकि एग्जाम उनके अकॉर्डिंग अच्छी गई थी, लेकिन फिर भी गाइज अगर वो रिजल्ट उनके अकॉर्डिंग नहीं आया, उसका सिंपल सा रीजन क्या है? उसका सिंपल सा एकमात्र रीजन है सिली मिस्टेक्स। यस गाइज, मेरी मानो तो सिली मिस्टेक्स ये सबसे रिस्की फैक्टर, इसको जरा भी हल्के में ना लो, इस पर अभी से काम करना शुरू करो। क्योंकि पता है गाइस, कोई चीज़ अगर आपने ऑप्शन में डाल दी, कोई टॉपिक आपने ऑप्शन में डाल दिया और उस टॉपिक को आपने पढ़ा ही नहीं, तो वो उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है आप पहली फुर्सत में पढ़कर छोड़ दोगे और आगे बढ़ोगे। मतलब आपने अपना ना टाइम इन्वेस्ट किया उसमें, ना अननेसेसरी दिमाग खपाया। लेकिन गाइस, ऐसा क्वेश्चन जो आपने अच्छा किया था, आपने सॉल्व भी किया था, आपको लगा था करेक्ट भी आएगा, अपना टाइम भी पूरा दिया था, लेकिन और बाहर आने के बाद लगा भी था चलो भाई मस्त गए क्वेश्चन, मस्त गई एग्जाम, लेकिन कुछ तो सिली मिस्टेक्स आपने उन क्वेश्चंस में कर दी थी और उस वजह से जो सोचा था वैसे रिजल्ट नहीं आया। तो सोचो कितना बड़ा आपने अपना नुकसान या लॉस या पैर पे कुल्हाड़ी मारी, क्योंकि वो तीन मार्क जो आपको मिल सकते थे करेक्ट आने पे वो तो गए, और ऊपर से जो माइनस वन मिला रॉन्ग आने की वजह से वो अलग। तो गाइज मतलब आपका देखे जाए तो चार मार्क का नुकसान हुआ है, तीन मार्क वो जो मिल सकते थे वो गए, प्लस आपने इतनी मेहनत करके भी फाइनली क्या मिला minus one. So guys silly mistake पे आज से अभी से काम करना शुरू करो, ये बहुत रिस्की साबित हो सकती है। स्टूडेंट क्या प्रैक्टिस करते समय सर मेरी सिली मिस्टेक्स होती है, ठीक है हो जाएगा कवर, हो जाएगा, प्रैक्टिस से हो जाएगा। अरे बस ऐसे सोच कर नहीं होगा, एक स्ट्रक्चर्ड मैनर आपको यूज करना होगा, एक स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस आपको यूज करनी होगी सिली मिस्टेक्स को हटाने के लिए, अवॉइड करने के लिए। सो गाइस, आज के अपने इस वीडियो में मैं वही बात करने वाला हूं कि कौन-कौन सी वो सिली मिस्टेक्स है पहले तो जो आप जनरली करते हो, एक एस्पायरेंट एक स्टूडेंट जनरली करता है, और उसके बाद उसको हटाने के लिए, उसको अवॉइड करने के लिए क्या वो इंपॉर्टेंट टिप्स है। तो yes guys, how to avoid silly mistakes in CAT exam और any competitive exam guys, CAT, OMETs, कोई भी हो जाए, ठीक है। तो पहले तो बात करते हैं कि वो क्या टाइप्स ऑफ सिली मिस्टेक्स है जो जनरली आप करते हो। Silly mistake while reading question. कई बारी हम क्वेश्चन ठीक से नहीं पढ़ते, कई बारी क्वेश्चंस हमने जो पढ़ा है वो ऊपर ऊपर से पढ़ लेते हैं और मेन जो चीज उसने, क्योंकि कई कई बारी क्या होता है ना गाइस, हम एक वैरायटी ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं और एग्जाम में भी डिक्टो वही वैरायटी आ जाती है, लेकिन फाइनल उसने कुछ तो गुगली, कुछ तो ट्विस्ट डाला होता है और वो हमसे मिस आउट हो जाता है उस खुशी में या उस हड़बड़ी में कि यार अरे ये क्वेश्चन तो इस टाइप के क्वेश्चन तो हमने कर लिए, ऐसे क्वेश्चन की ट्रिक तो हमें पता है, लेकिन हो सकता है उस क्वेश्चन की ट्रिक से शायद आपका एक्स निकलता हो, एक्स, लेकिन क्वेश्चन ने आपको एक्स ना पूछ निकालने बोलते हुए बोल दिया होगा फाइंड थ्री एक्स। मतलब मान लो गाइज अगर पूरा क्वेश्चन जो भी ट्रिक आपने सीखी थी जिसको लेकर आप भावुक हो गए, हड़बड़ी में आपको लगा कि यार ऐसे क्वेश्चन तो हम काफी प्रैक्टिस कर चुके हैं और आपने एक्स निकाल लिया मान लो फिफ्टीन, और ऑप्शन में जानबूझकर हंड्रेड परसेंट गाइज ऑप्शन में जानबूझकर वो ऐसे ऑप्शंस देगा। फिफ्टीन अगर आपका आंसर आया है एक्स का वो देगा, लेकिन आखिरी लाइन में बोला था find three times of x. तो अगर एक्स हमारा फिफ्टीन आया है, ऑप्शन में फिफ्टीन है, हड़बड़ी में आपने टिक कर दी, लेकिन क्वेश्चन ने बोला था find three times of x, मतलब करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए था गाइज, थ्री इंटू अगर एक्स फिफ्टीन था तो forty five should be your answer, और ऑप्शन में ये भी था एक कोने में, लेकिन आपने इसको इग्नोर किया। क्यों? क्योंकि Reading क्वेश्चन यानी क्वेश्चन जब आप रीड कर रहे थे आप बहुत ज़्यादा क्या हो गए, बहुत हड़बड़ी में आपने पढ़ लिया, या बहुत ज़्यादा आपने आ, होता है ना जैसे किसी किसी कोई क्वेश्चन अगर एग्जाम प्रेशर में अचानक से वो आ जाए जो हमने किया है काफ़ी टाइम, तो हम खुश हो जाते हैं गाइस, काम रहना है। तो वो टिप्स तो मैं बताऊंगा आगे क्या करना है। तो yes, reading question at the time of reading, ठीक है, कोई भी question at the time of reading जो हम हड़बड़ी में गड़बड़ी करते, जो मैं हर बार बोलता हूँ वो अवॉइड करना है गाइस। हमें अगर एक्स ना बोलते हुए थ्री एक्स बोल दिया तो भाई पढ़ो ना पूरा, लास्ट वर्ड तक पढ़ो, क्वेश्चन मार्क आने तक पढ़ो। और ये चीज़ें सिर्फ सिर्फ क्वांट में नहीं होती है, ये चीज़ें आरसीज में भी हो सकती है, वीआरसी में गाइज, ये चीज़ें LRDI में तो काफ़ी होती है। LRDI में तो एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट होता है, जब वो एक पजल बेस्ड केस आ जाती है, एक एक वर्ड पे कुछ ना कुछ हिंट हो जाती है और उस वर्ड को हम ऐसे ही पढ़ते पढ़ते इग्नोर कर दिए थे। तो क्या करना चाहिए आगे बताऊंगा गाइज। कभी कभार क्वेश्चन ने आपको हर data monthly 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 देकर फाइनल आंसर पूछ लिया, find monthly income, find annual income, बराबर। दो बंदों का मान लो आपको मंथली इनकम का रेशियो दे दिया है टू इज टू फाइव, आगे कुछ तो आपको कंडीशन दी है जिससे आप इनकी इनकम निकाल सकोगे। लेकिन गाइज अगर रेशियो मंथली इनकम का है तो पहले तो आप मंथली इनकम निकाल लोगे। आपने मंथली इनकम मान लो ए की टू एक्स मान ली है, बी की फाइव एक्स मान ली है, आगे कोई तो कंडीशन दिया है, उस कंडीशन से आपने उनकी मंथली इनकम निकाल ली। ऑफकोर्स एक्स निकलेगा, एक्स की वैल्यू यहाँ रखोगे, ए और बी की मंथली इनकम निकलेगी, लेकिन लास्ट में क्वेश्चन ने पूछ लिया फाइंड एनुअल इनकम, फिर क्या करोगे? क्वेश्चन ने तो एनुअल इनकम पूछ लिया और जानबूझकर वो जो मंथली इनकम का आंसर होगा वो ऑप्शन में दिया रहेगा। तो इंटू ट्वेल्व करना हमारा फर्ज है, कर्तव्य है, रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर हमने क्वेश्चन पूरा पढ़ा होगा तो, और वो हमने नहीं किया, क्यों? हड़बड़ी। तो गाइज एक तो सिली मिस्टेक होती है आपकी क्वेश्चन को रीड करते समय। मैं आपको बता रहा हूं, आप में से कई स्टूडेंट इस बात से बिल्कुल रूबरू होंगे जो प्रैक्टिस कर रहे होंगे, डीपीपी सॉल्व कर रहे होंगे, जो मॉक भी लगाना शुरू कर दिए होंगे बाई चांस। तो गाइज जो वीकली टेस्ट डेफिनेटली दे रहे होंगे, गाइज आप लोग इन बातों से बिल्कुल अपने आप को कोई ना कोई स्टेज पर, हो सकता है इस मिस्टेक से, हो सकता है अगली मिस्टेक से, बिल्कुल क्या करोगे, अपने आप को रिलेट कर पाओगे। तो Reading क्वेश्चन करते समय, मतलब क्वेश्चन को रीड करते समय स्टूडेंट जनरली मिस्टेक करते हैं। किस टाइप की मिस्टेक हो सकती है मैंने आपको बताया। ऑफकोर्स क्वांट स्पेसिफिक मिस्टेक मैं बता रहा हूँ, लेकिन ये जो कॉमन मिस्टेक्स है ना गाइज, इसलिए मैंने यहाँ पे क्वांट दिया ही नहीं है। आप देखो यहाँ पे अगर आप टाइटल भी देखो तो बेसिकली आपको यहाँ पे ओवरऑल मिस्टेक्स जो आरसीज में भी हो सकती है, जो LRDI में भी हो सकती है, Second guys, silly mistake in calculation. Yes, ये क्वांट स्पेसिफिक मिस्टेक है, ये डी आई स्पेसिफिक भी मिस्टेक है, नॉट ओनली क्वांट, क्योंकि कैलकुलेशन तो वी आर सी में होता नहीं है। तो कैलकुलेशन करते समय आप काफ़ी बार मिस्टेक्स करते हो गाइस। अब इस मिस्टेक को कैसे अवॉइड करना है? कैलकुलेशन में कई बार स्टूडेंट का क्या होता है, जनरली परसेंटेज रिलेटेड कुछ मिस्टेक्स हो जाती है, रेशो रिलेटेड कुछ मिस्टेक, कभी कभार सिंपल मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ होता है, अगर मान लो three by five minus x plus y upon three. अब ऐसे केस में हम क्या करते हैं guys, cross subtraction. So three into three nine. अब माइनस गाइस, माइनस साइन के बाद जब भी कुछ चीज आती है इक्वेशन फॉर्म में तो हम हमेशा उसका साइन चेंज करते हैं, हम ब्रैकेट में खेलते हैं सो that आगे चल के हम उसका साइन चेंज करें। स्टूडेंट पता है हड़बड़ी में क्या कर देता है, three into three हम जनरली क्रॉस सब्ट्रैक्शन ऐसे ही करते हैं, three into three nine minus five into x five x है ना, plus five into y five y. Student ने क्या किया, फाइव को एक्स से भी मल्टीप्लाई किया, फाइव को वाई से भी किया, बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। लेकिन एक गलती से आप में से, मुझे तो पता है आप में से कई स्टूडेंट को अभी भी लग रहा होगा कि सर ये तो करेक्ट तो है, क्या गलत है <laughs> है ना। जिसको लग रहा होगा गाइस कमेंट कर देना, आपको लग रहा होगा कि सर ये करेक्ट तो हुआ है, क्या गलत है? भाई गलत है, क्या गलत है? अरे थ्री इंटू थ्री नाइन सही है, लेकिन माइनस साइन के बाद जब इक्वेशन आता है तो ये माइनस साइन अंदर के वैल्यूज का भी तो साइन चेंज करता है। आपने सिर्फ minus five into x minus five x कर दिया, लेकिन ये माइनस साइन वाई को भी तो मल्टीप्लाई करेगा, वाई के साइन को। मतलब गाइस जिन लोगों को ये करेक्ट लगा होगा, अब मैं बताता हूँ करेक्ट क्या था। अब मैं बताता हूँ करेक्ट क्या था। सबसे पहले थ्री इंटू थ्री नाइन सही है, minus five into x plus y. देखो मैंने कुछ नहीं किया, अभी मैंने सॉल्व ही नहीं किया, जस्ट आपको अपनी गलती बताने के लिए। Three into three nine minus sign as it is, है ना, five into this entire equation as it is, five into this entire equation x plus y, ठीक है, अपॉन अपॉन आपको मालूम है डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर फिफ्टीन, बराबर। सो गाइज अब देख लो नाइन, अब ये माइनस फाइव अंदर मल्टीप्लाई करेगा माइनस फाइव एक्स, जो कि हमने पहले भी किया था, और हमने हड़बड़ी में पहले क्या कर दिया था, जो स्टूडेंट जनरली करते फाइव वाई को प्लस ही रखा था, बट नहीं गाइज, ये माइनस साइन जैसे एक्स को मल्टीप्लाई किया वाई को भी करेगा, so minus five into y minus five y upon fifteen. जिन्होंने ये समझा, ये लिखा, वो सही है। जिन्होंने गलती से सिर्फ ये minus five x plus five y कर दिया होगा वो गया गाइज, है ना। जो मैंने पहले बताया था nine minus five x plus five into y five y, है ना। जिसने ये साइन चेंज नहीं करी होगी, क्योंकि माइनस साइन गाइस पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर रहा था, तो हर एक का साइन बदलेगा, तो ये गलत है, ये सही है। ऐसी मिस्टेक से बचना है। सर कैसे बताऊंगा आगे, ठीक है। पहले तो मैं वो टाइप्स, वो कॉमन टाइप्स जो स्टूडेंट करते हैं, और मैं गारंटी से बोल रहा हूँ आप में से जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हो आप इस बात से रिलेट कर पा रहे होंगे, ठीक है। And guys third is silly mistake while selecting an option. ये तो बहुत ही मतलब इतनी रिस्की मिस्टेक है ना, इतना सही कर दिया, करेक्ट आंसर आ गया, लेकिन ऑप्शन गलत टिक कर दिया।
हमें दिख गया था बी आंसर है बट हड़बड़ी में सी पे टिक कर दिया, पता नहीं दिमाग में क्या चल रहा था। हमें दिख गया था डी आंसर है बट हड़बड़ी में सी पे टिक कर दिया। ठीक है, इन चीजों से बचना। अच्छा, कई बार नंबर के साथ भी खिलवाड़ हो जाती है। मान लो हमारा आंसर आ जाता है 1386, this is what actual answer, 1386, ये करेक्ट आंसर है। अच्छा, एक क्वेश्चन तो मैं हमेशा लेता हूँ इस टाइप का और मेजोरिटी स्टूडेंट इसमें फंसते हैं। ऑप्शन पता है क्या दिया होता है, 1300, ऑप्शन दिया होता है 1368, ऑप्शन दिया होता है 1390, ऑप्शन डी दिया होता है none of this, none of this. अब आंसर आया है 1386, हम ऑप्शन पे नजर घुमाते हैं, लगभग ये हमें लगता है अरे हाँ यही है, अरे यही है। जस्ट क्या हुआ देखा आपने, नंबर का फेर बदल हुआ है, वो भी 1313 से 86 के जगह 68, लेकिन वो एग्जाम प्रेशर बोलो या हड़बड़ी, मैं तो नहीं मानता हूँ प्रेशर की वजह से ही होगा, ये तो हड़बड़ी में ही होता है। अननेसेसरी आपको जो खुशी होती है ना, अरे आंसर मैच कर गया, आंसर मैच कर गया, उस खुशी के मारे आप हड़बड़ी कर देते हो गाइस। काम रहना बहुत ज़रूरी है। तो 1386 आंसर आया है तो 1386 ना ये है ना ये है ना ये है, तो करेक्ट आंसर आना चाहिए नन ऑफ दिस. बट एक क्वेश्चन है, ऐसे मैं जब भी लेता हूँ ना, पोल लेता हूँ इस केस में, तो मेजोरिटी स्टूडेंट इस पर टिक कर देते हैं, नज़र हटी दुर्घटना घटी। और यार मुझे बताओ, आपने इतना सही कैलकुलेशन करके इतना करेक्ट आंसर लाया था टाइम देकर, इतनी मेहनत से, जो पूरे 3 मार्क जेब में थे, बस टिक गलत ऑप्शन पे कर दिया और गई भैंस पानी में। तो गाइज इससे बचना है, इससे बचना है, इन सारी चीज़ों से बचना है। तो ये है वो 3 कॉमन सिली मिस्टेक्स जो स्टूडेंट, देखो कोई कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा ही नहीं और फिर भी वो जबरदस्ती अटेम्प्ट करने गए और आपका गलत आया, that is not the silly mistake, वो एक आपकी मिस्टेक है, वो मिस्टेक है। वो मिस्टेक क्यों? क्योंकि वो कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा ही नहीं था, वो टॉपिक आपने पढ़ा ही नहीं था, वो अप्रोच आपने कभी सीखा ही नहीं था, इग्नोर कर दिया था, और उस वजह से आप ज़बरदस्ती उसको सॉल्व करने में गए, गलत कर दिया, वो आपकी मिस्टेक है। ठीक है, वो तो आपको प्रॉपर कॉन्सेप्ट पढ़ना होगा, समझना होगा। लेकिन जो चीज़ आप करे हो, इतनी अच्छी प्रैक्टिस करे हो, आराम से कर सकते हो, कर भी लिया, टाइम भी दे दिया, लेकिन क्या हुआ तो बीच में कोई तो कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी, या फिर एक्स निकालने बोला ही नहीं था क्वेश्चन ने, थ्री एक्स निकालने बोला था, आप एक्स पे टिक कर दिए। या जैसे मैंने कहा कि क्वेश्चन ने आपको सब डेटा दिया था मंथली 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 इनकम का, लेकिन फाइनल उसने एनुअल इनकम बोल दिया था, तो इंटू ट्वेल्व करना जरूरी था आखिरी में, बट आपने वो लाइन पढ़ी नहीं, इतना खुश हो गए कि अरे ऐसे क्वेश्चन तो हमसे बन गए, और वो जानबूझकर गलत ऑप्शन देता है, मंथली वाला आंसर भी देगा, एक्स वाला आंसर भी देगा, थ्री एक्स बोला इंटू थ्री करना, हम भूल गए, मंथली का एनुअल बोला इंटू ट्वेल्व करना, हम भूल गए। ठीक है, जिसने किया वो सही है, जिसने नहीं किया वो मेहनत बेकार, 3 मार्क जो मिलने वाले थे वो भी गए, टाइम भी गया और निगेटिव मार्क मिला वो अलग। और कई बार तो सब करेक्ट लाकर भी, सब करेक्ट लाकर भी गलत ऑप्शन पे टिक कर देते हैं। तो ये है वो 3 कॉमन मिस्टेक्स गाइज, कैलकुलेशन की Reading, क्वेश्चन को रीड करते समय कैलकुलेशन की और ऑप्शन को टिक करते समय। ठीक है, जैसे मैंने कहा बाकी जो टॉपिक पढ़ा ही नहीं है, अप्रोच सीखा ही नहीं, उसको सॉल्व करने का गलत हुआ, दैट इज योर मिस्टेक, वो सिली नहीं है। सिली को अवॉइड करो क्योंकि सिली में आप अपना टाइम भी इन्वेस्ट करते हो।
तो अब देखते हैं tips to avoid silly mistakes. तो गाइज सबसे पहले तो देखो, आपको जब भी आप एग्जाम देने जाते हो सेंटर पर आपको क्या दिया होता है, एक रफ बुक दिया होता है, है ना, रफ नोटपैड दिया होता है, पेन दिया होता है। और ये चीज हैबिट बना लो guys, not only for quant, for LRDI as well, for VARC as well, तीनों सेक्शन के लिए जब भी आप कोई इंपॉर्टेंट चीज पढ़ रहे हो, फिर वो पजल हो, वो डीआई रिलेटेड केसलेट हो, वो आरसी हो, या वो क्वांट का कोई चार पांच लाइन का वर्ड बेस्ड क्वेश्चन हो, गाइज गिवन डेटा लिखने की आदत रखो। और गिवन डेटा में सिर्फ नंबर नहीं लिखना है, वो कोई इंपॉर्टेंट सा वर्ड होगा। जैसे कि मान लो आप एलआर की एक पजल केस कर रहे हो और उसमें उसने आपको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक बंदे का जेंडर दे दिया है, ठीक है, समझ रहे हो कि भाई Surabhi is a friend of Meera who is like Surabhi is a friend of Meera who is a girl something, ऐसा कुछ तो आपको दे दिया है, तो नोट डाउन कर लो। स्टूडेंट क्या करते हैं यार, याद रख लेंगे इसको, मीरा लड़की याद रख लेंगे। और देखो जरूरी नहीं है क्वेश्चन में, हो सकता है किसी एलआर रिलेटेड क्वेश्चन में डे टू डे लाइफ के जो नाम है, हमें लगता है अरे सचिन, सचिन तो लड़का ही होगा, बट हो सकता है उस केस में उसको लड़की बना दिया हो, तब हम उस पर डिबेट नहीं कर सकते अरे ये कैसे हो सकता है, ये तो पॉसिबल नहीं है। नहीं भाई, सचिन अगर किसी अपने बेटी का नाम भी सचिन रखा किसी इंसान ने तो उस पर कोई केस नहीं होने वाली लीगल। तो ये पॉसिबल है कि एक इंसान ने अपने बेटी का नाम सचिन रख दिया, या उसी तरह उस केस में एक सचिन नाम की लड़की निकल जाए, ठीक है। या फिर आपको बोल दिया है कि Rita is a student her mother, ठीक है, अगर हर मदर बोल दिया मतलब रीटा लड़की है, Rita is a student his mother, his mother बोल दिया मतलब उस केस में रीटा नाम का एक लड़का है। गाइस छोटी छोटी हिंट दी होती है, डायरेक्शन रिलेटेड, जेंडर रिलेटेड, वो आपको पकड़ना होता है। ये मैं बात कर रहा हूँ एलआर की, सेम वीएआरसी में भी। और ऐसी चीज जब मिलती है ना तो उसको याद रखने की जरूरत मत करना, उसको याद रखने की जरूरत मत करना। स्टूडेंट ये याद रखने वाली चीज भूल ही जाते, अक्सर भूल जाते, पहले उसको भूलेंगे बाकी सब। तो ऐसी चीजें जो इंपॉर्टेंट है, जो केस का रुख बदल सकती है, उस क्वेश्चन का रुख बदल सकती है, उसको लिख लो। नोटपैड दिया है आपके पास, सब वो इंपॉर्टेंट वर्ड्स, इंपॉर्टेंट नंबर्स, फिर वो परसेंटेज हो, रेशो हो, जो भी हो, इंपॉर्टेंट डेटा लिखने की आदत रखो गाइस। जब लिखने की, जैसे कि मैंने कहा है आखिरी लाइन तक क्वेश्चन पढ़ो, अगर उसने क्वेश्चन मार्क तक आपने पढ़ा है तो आपको समझ जाएगा कि उसने आपको एक्स नहीं थ्री एक्स बोला है, वो भी लिख लो। कि हड़बड़ी में हमेशा हमें लगता है एक्स मतलब ही पूरी दुनिया है, नहीं, एक्स नहीं, इस क्वेश्चन में थ्री एक्स दुनिया है क्योंकि थ्री एक्स बोला है, उसको लिख लो। अच्छा पूरा पढ़ा है, अगर हमें दिख रहा है एनुअल इनकम बोला है तो वो भी लिख लो। याद मत रखो कि भाई हाँ पूरा सॉल्व होने के बाद मुझे एनुअल इनकम पे टिक करना है, क्योंकि गाइस सॉल्व करते करते समय आपका जोन बदल गया है, आपकी सोच बदल गई है, फिर आपका आंसर आ गया और ऑप्शन में जब वो दिखता है ना, गाइस मैं हमेशा बोलता हूँ कि रॉन्ग आंसर आना उतना बड़ा रिस्क नहीं है। आंसर रॉन्ग आया, ऑप्शन में नहीं है, तो कम से कम हम सेकंड थॉट देंगे कि भाई कहाँ गलती हुई, और हमें अपनी गलती फिर हाथ में आ सकती है, भले ही टाइम जाएगा बट कम से कम गलती हाथ में आ सकती है, हम उसको सुधार सकते हैं। लेकिन गाइज रॉन्ग आंसर आकर अगर वो ऑप्शन में दिख गया फिर तो भाई सबसे बड़ा रिस्क, क्योंकि हम सेकंड थॉट ही नहीं देंगे। जैसे मैंने बोला कि एनुअल पूछा था लेकिन मंथली इनकम हमने निकाल लिया, जानबूझकर वो देगा, उसको पता है स्टूडेंट ये मिस्टेक करते हैं। थ्री एक्स की जगह एक्स की वैल्यू भी देगा वो, थ्री एक्स तो देगा ही, एक्स भी देगा, स्टूडेंट एक्स पे टिक करेगा। तो क्योंकि आप याद रखने की जरूरत करते हो कि यहाँ याद रखेंगे हमें थ्री एक्स निकालना है, नहीं लिखो हमें थ्री एक्स निकालना है, याद रखेंगे इसका जेंडर ये है, नहीं लिखो उसका जेंडर ये है। तो गाइस जो भी important highlights of the question of the case होती है ना, वो लिखने की आदत रखो। स्टार्टिंग में टाइम, सर टाइम नहीं जाएगा इसमें, देखो टाइम जाएगा यार, लेकिन मैंने बोला ना कि रिस्क देख रहे हो आप, चार मार्क का रिस्क है, जो तीन करेक्ट हो सकते थे वो तो गए, माइनस वन एक्स्ट्रा। तो स्टार्टिंग में टाइम जाएगा, लेकिन जब आप इसकी प्रैक्टिस, अभी आपके पास टाइम है, जब इस प्रैक्टिस से आप अपना अभी शुरुआत करोगे, हर मॉक्स में इसी तरह से करोगे, तो धीरे धीरे ये टाइम भी ज़्यादा टाइम टेकिंग नहीं रहेगा। मतलब ये टाइम भी आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमने लिखने में कोई टाइम, ऐसे भी यार गिवन डेटा लिखना तो एक बेसिक प्रोसेस भी होती है किसी भी क्वेश्चन या केस को सॉल्व करने की, तो ये बेसिक प्रोसेस है। बस स्टूडेंट लेजीनेस, स्टूडेंट क्या करते हैं उसको कैजुअल लेते हैं, हाँ याद रख लेंगे, याद रख लेंगे। नहीं गाइस, लिखो, अभी से आदत डालोगे तो एग्जाम में लिखोगे। आप सोचोगे हाँ मैं स्ट्रेटेजी बना के जाऊंगा कि जब मैं cat Exam देने जाऊंगा मैं लिखूंगा। अरे नहीं, अभी से अगर आप सिर्फ सोच कर जाओगे कुछ नहीं होगा। अभी से लिखने की जो भी प्रैक्टिस कर रहे हो, डीपीपी सॉल्व कर रहे हो, मॉक सॉल्व कर रहे हो, अभी से लिखने की आदत डालो, ठीक है। तो गाइज ये है first point, at the important word, numbers, data while reading the question. तो ऐसे क्वेश्चन को पॉइंट करो, हाईलाइट करो। ऑफकोर्स अब आपका ऑनलाइन है, आप स्क्रीन पे तो हाईलाइट नहीं करोगे, तो इसको लिखो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ लिखने की आदत डालो, important highlight of the question. 20 minute calculation practice every day in random manner. Sir 20 minute calculation practice ये कुछ अलग चीज़ है जो हम डीपीपी सॉल्व कर रहे हैं, आपके नोट सॉल्व करते हैं, weekly test, extra material solve करते हैं, उससे अलग। यस गाइस, 20 मिनट दिन के अलग निकालो सिर्फ कैलकुलेशन प्रैक्टिस के लिए। ये अब इनके लिए खासकर जो कैलकुलेशन में सिली मिस्टेक्स करते हैं। मैंने आपको तीन टाइप ऑफ मिस्टेक्स बताई ना गाइज, तो एक तो Reading, क्वेश्चन को रीड करते समय, एक ऑप्शन को टिक करते समय और एक कैलकुलेशन। तो गाइज जैसे मैंने कहा था, आप अगर क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो, है ना, और गलती से आपने यहाँ माइनस साइन देखकर उसको साइन चेंज किया ही नहीं आगे वाले इक्वेशन का, तो आपने बहुत बड़ी गलती कर दी। तो आपको यही याद रखना है गाइस कि 20 मिनट मुझे रोज कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करनी है। अब आप बोलोगे सर ये रैंडम मैनर क्या है? रैंडम मैनर मतलब उसके लिए आपको कोई बुक लेने की जरूरत नहीं है, कोई क्वेश्चन लेने की जरूरत नहीं है। ये कैलकुलेशन मतलब प्योर कैलकुलेशन। आपको पता है गाइस, क्वांट में तो आपको डेफिनेटली पता है कि भले ही 100 तरह के कंसेप्ट हो, लेकिन आखिरी में तो चीजें कैलकुलेशन पे ही आके रुकेंगी। डेटा क्या दिया उससे मैं टॉपिक समझेंगा, टॉपिक के फॉर्मूलाज यूज करेंगे, शॉर्टकट यूज करेंगे, लेकिन आखिरी में बात तो कैलकुलेशन पे रुकती है ना। तो खत्म यार, आपको अगर कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करना है तो उसके लिए कोई क्वेश्चन लेने की जरूरत नहीं है। एक नोटबुक लो, रफ पेन लो और अपने मन से रैंडम कोई भी दो वैल्यूज को मल्टीप्लाई करो, fifteen into eighteen, thirty five into forty nine.
Three fifty six divide by, अपने मन से रैंडम खुद ही खुद के टीचर बन जाओ, खुद ही खुद को नंबर दो, ठीक है, अपने मन से चलने दो। फिफ्टीन परसेंट ऑफ, बस क्या करना है, multiplication, division, percentage, ratio, cross multiplication, उसकी प्रैक्टिस करना है। सर ये प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन कहाँ से उठाए? अपने मन से। पहले दिन दो दो डिजिट के उठाओ, दूसरे दिन तीन तीन के उठाओ, जब आपको तीन तीन में कॉन्फिडेंस आ जाए फिर चार चार लो। गाइज इससे दो फायदे होंगे। सबसे पहले तो ये जो कैलकुलेशन वाली सिली मिस्टेक है लाइफ में कभी नहीं करोगे अगर रोज बीस बीस मिनट दे रहे हो तो, एवरीडे बीस मिनट, ये सबसे बड़ा फायदा। दूसरा फायदा स्पीड, आपकी स्पीड कैलकुलेशन की इतनी इंप्रूव हो जाएगी ना, जो अल्टीमेटली कैट में आपको उस एक्स्ट्रा स्पीड का, जो बाकी बच्चा जो टाइम उस कैलकुलेशन को देगा, बट आपके प्रैक्टिस की वजह से आपने उसको इतना फास्ट कर लिया कि उस एक्स्ट्रा टाइम में आप कम से कम एक दो क्वेश्चन और एक्स्ट्रा अटेम्प्ट कर लोगे। और गारंटी है गाइस, ये चीज़ गारंटी है। तो और क्योंकि यार वो अननेसेसरी छोटे मोटे कैलकुलेशन के लिए कैलकुलेटर लेंगे, कैट में कैलकुलेटर अलाउड है, ये बच्चों को लगता है कितना अच्छा बात है। मैं तो बोलता हूँ सबसे बड़ा रिस्क है ये, रिस्क भी नहीं मतलब सबसे इनफैक्ट ये स्टूडेंट पे पैर पैर पे कुल्हाड़ी वाली बात है अगर कैलकुलेटर को उन्होंने सही ढंग से नहीं, बहुत यूज़ है, बहुत यूजफुल है, इसलिए मैं इसको रिस्क गलत वर्ड हो गया, लेकिन गाइज यूजफुल बहुत है, बट सही क्वेश्चन में, सही कैलकुलेशन में, हर छोटे से कैलकुलेशन में अगर आप कैलकुलेटर उठा रहे हो, 48 इंटू ट्वेल्व के लिए आप कैलकुलेटर उठा रहे हो, अरे जितने टाइम में आपने बटन दबाया उतने टाइम में तो बच्चे ने क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया जिसका कैलकुलेशन अच्छा है। तो हर जगह कैलकुलेटर लेना ये गलत चीज़ है। हाँ, जहां कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन आएगा वहां लो, ठीक है, वहां डेफिनेटली लो। सो गाइज आपने रैंडम मैनर में हर दिन 20 मिनट कम से कम, कहाँ भी बैठे हो, क्लासरूम में, रेसेस में बैठे हो, ऑफिस में, ब्रेक में बैठे हो, बस में बैठे हो, जहां भी बैठे हो, 20 मिनट निकालना है, रैंडम वैल्यूज लेना है, मल्टीप्लाई करो, रैंडम वैल्यू दो दो डिजिट से डिवाइड करो। जब डिवीजन में दिक्कत आ रही है, मल्टीप्लिकेशन में दिक्कत आ रही है, तो इसका मतलब आपका ये टेबल याद नहीं। 18 से आप डिवाइड कर रहे हो, दिक्कत आ रही है, टेबल याद करना शुरू करो। मैं तो हमेशा बोलता हूँ टेबल्स मस्ट मस्ट है आपको अगर क्वांट क्रैक करना है तो। तो टेबल्स गाइज, अगर 18 से मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, टेबल्स, लैक ऑफ टेबल्स का नॉलेज, तो टेबल्स याद करो, तुरंत अपने आप को इंप्रूव करो, अपग्रेड करते रहो, परसेंटेज सीखो, परसेंटेज आप लोग अप्लाई करना होता है, रेशियोज अप्लाई करना होता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना होता है। मैंने कहा ना क्वांट में हर क्वेश्चन किसी भी टॉपिक का घूम फिर कर कैलकुलेशन पे खत्म होता है, है ना। तो इस तरह से लो मन से गाइज, मन से चाहे जो कभी कभार कोई इक्वेशन ले लो, दो इक्वेशन दो वेरिएबल सॉल्व करो, है ना, कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन रैंडमली ले लो, सॉल्व करो यार। ये 20 मिनट करना है, हर दिन वैरायटीज रखो, मतलब आपको भी करने में मजा आएगा। हर दिन सिर्फ मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आप भी बोर हो जाओगे, वैरायटीज रखो। और आपको अब इतना प्रैक्टिस में समझ ही गया होगा कि आखिरी में हर चीज़ यहीं पे रुकती है। कहीं तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कहीं तो हम दो इक्वेशन सॉल्व कर रहे हैं, कहीं तो क्वाड्रेटिक बन रहा है, या मल्टीप्लिकेशन आ रहा है, या सिंप्लीफाई कर रहे हैं हम डिवाइड इस तरह से, दो दो से डिवाइड किया, चार चार से डिवाइड किया, है ना।
That's it guys. तो ये एक चीज़ आपको करना है, 20 मिनट एवरीडे कैलकुलेशन प्रैक्टिस, और वो जो बच्चा कर लेगा तो मैंने दो फायदे बोले, एक तो वो कैलकुलेशन वाली सिली मिस्टेक कभी नहीं होगी, और दूसरा टाइम जो बचेगा उस वजह से, जो अननेसेसरी छोटे छोटे कैलकुलेशन के लिए आप कैलकुलेटर को टच नहीं करोगे, हाथ नहीं लगाओगे स्क्रीन कैलकुलेटर को भी गाइज, उससे जो टाइम बचेगा उस चक्कर में आप अच्छे खासे क्वेश्चन आगे कर लोगे। Third and most important, avoid mind calculation till you get expertise. कई स्टूडेंट, जैसे कि यहाँ पे मैंने कहा याद रख लेंगे, ये लड़का ही है इस केस में, ये लड़की ही है इस केस में, याद रख लेंगे, हमें थ्री थ्री एक्स ही निकालना है, याद रख लेंगे। गाइज ये याद रख लेंगे, अगर आपको लग रहा है कि आप वाकई में याद रखते हो एट द एंड, अब ये सब सर हमें कैसे पता चलेगा हम वाकई में याद रख पाते हैं कि नहीं? मॉक्स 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 जब देना शुरू करोगे और वाकई में आपको लग रहा है कि जब आप बोलते हो याद रख लेंगे और आप रखते हो, तो गो हेड गाइस, फिर आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है। बट वो बच्चा जो बोलता है हाँ याद रख लेंगे, सर क्वेश्चन पढ़ते समय दिख तो गया था कि हमें एनुअल निकालना है, बट गलती से मंथली भी टिक कर दिया क्योंकि हमें दिख गया था मैच हो रहा है, तो यार फिर आप कहाँ से याद रख रहे हो? फिर इसलिए मैंने क्या कहा, हाईलाइट करो, लिखो। तो उसी तरह गाइज जब तक आपको कैलकुलेशन में भी वो एक्सपर्टीज, वो महारत हासिल नहीं होती है, आपने कैलकुलेशन मन ही मन करने को अवॉइड करना है। एट द एंड गाइज मैं तो बोलता हूँ जब कैट आने में होंगी तब तक आपकी उतनी एक्सपर्टीज हो जानी चाहिए कि आप कैलकुलेशन खुद ही कर डालो, मन ही मन कर डालो, छोटे छोटे कैलकुलेशन जिसके लिए अननेसेसरी तीन चार स्टेप्स लग रही है वो आप मन ही मन कैलकुलेशन कर डालो, ठीक है। ये तो मैं खुद चाहूंगा, ठीक है। लेकिन गाइज वो एक्सपर्टीज जब तक नहीं आ रही है तब तक थोड़ा टाइम दो इस चीज को। जब ये बीस बीस मिनट की चीजें आप रोज करोगे ना, ये एक्सपर्टीज खुद ब खुद आ जाएगी। लेकिन पहले ये करना होगा तब ये आएगा। जब तक ये नहीं आएगा, मेंटल कैलकुलेशन जो होते हैं ना, खासकर कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन जब आते हैं, कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस जब बनते हैं या डिविजन्स जब बनती है, तो वहां अवॉइड करो, वहां रफ नोटबुक यूज करो, रफ वर्क यूज करो, है ना। तो गाइज ये जो दो चीजें हैं लगभग सेम है, वो यही बोलती है कि जब तक आप वाकई में इस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते कि मैं याद रख लूँगा या मैं मन ही मन कैलकुलेशन कर लूँगा, है ना, तब तक आपको ये रिस्क लेना भी नहीं है। धीरे धीरे जैसे टाइम पास टाइम आगे जाएगा, आप अच्छा खासा कॉन्फिडेंट फील करोगे, है ना, कंसेप्चुअली भी और ओवरऑल प्रैक्टिस वाइज भी। तब हो सकता है कि आप वाकई में सोच रहे हो कि हाँ मैं पूरा क्वेश्चन सर एकदम आसानी से मैंने पूरा पढ़ा, बिल्कुल हड़बड़ी नहीं की, और जो जो चीज़ें मैंने सोचा था याद रखूंगा मैंने रखा, बहुत बढ़िया। कैलकुलेशन भी सर अब मेरे मन ही मन हो रहे हैं, बहुत बढ़िया। लेकिन तब तक रिस्क मत लो, प्रोसेस से जाओ गाइस, एकदम फर्स्ट स्टेप से लास्ट स्टेप पे जंप लेने की कोशिश करोगे तो डेफिनेटली हम मतलब आपको हर्ट आपको ही होगा, हाथ पैर आपका ही टूटेगा। सेम उसी तरह यहाँ पर भी निगेटिव चीज़ें आपके साथ, निगेटिव मार्किंग आपको ही मिलेगी।
अगर ज़बरदस्ती अपने आप को एक्सपर्ट बनाओगे तो मेंटली पहले उस पर काम करो, एक्सपर्ट अपने आप को मानो मत जब तक नहीं बनते। Guys next is keep track on your silly mistakes pattern. जैसे मैंने कहा गाइस, मॉक्स देना जब शुरू करोगे आप देखो, जैसे मैंने तीन टाइप की मिस्टेक्स बोली, ऑप्शन को गलत टिक करना, अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चन को रीड करते समय गलत कर देना, या कैलकुलेशन मिस्टेक। तो गाइस देखो आपका पैटर्न क्या बन रहा है, क्या हर एक मॉक में आपका सेम एक ही टाइप की सिली मिस्टेक हो रही है, सिर्फ कैलकुलेशन कैलकुलेशन वाली, या हर टाइप की कर रहे हो, और क्या हर मॉक्स में कर रहे हो? और जब से फिर आपने उसको पूरी तरह से उस पर काम करना शुरू किया, इन टिप्स को देखना शुरू किया, इन टिप्स को इंप्लीमेंट करना शुरू किया, 20 मिनट प्रैक्टिस, मेंटल कैलकुलेशन को थोड़ा अवॉइड किया, देन हर चीज़ को लिख कर गए, लिखते गए, लिखते गए जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है, सो that आप कोई भी चीज़ मिस ना करो उस केस की, उस क्वेश्चन की। और क्या उससे आपका कम हुआ है सिली मिस्टेक्स का, जो एक पहले मॉक में मान लो 5 थे सिली मिस्टेक्स की वजह से जो आपके रॉन्ग हुए, सेकंड में 4 हुए, क्या ये कम कम हो रहा है? अगर हो रहा है तो गो अहेड गाइस, ठीक है, गो अहेड। और एक ही किसी टाइप पे आपकी, मान लो सर मेरे से गलत ऑप्शन पे टिक करने में गलती होती ही नहीं है, क्वेश्चन को पढ़ने में मेरे से गलती होती ही नहीं है, मेरी गलती सिर्फ कैलकुलेशन मिस्टेक की है, तो इस टाइम इस वाले मेथड को ज़्यादा टाइम दो, जो मैंने 20 मिनट बोला वहाँ 30 मिनट कर दो, है ना। इसलिए आपको वो चीज़ कब समझेगी, जब आप सही से ट्रैक रखोगे कि आपकी मिस्टेक एग्जैक्टली हो क्या रही है। वो मॉक देते समय, डीपीपी सॉल्व करते समय, एक्स्ट्रा स्टडी मटेरियल में से क्वेश्चन सॉल्व करते समय, अगर हर बारी कैलकुलेशन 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 में फंस रहे हो, 20 मिनट की जगह 30 मिनट दो। अगर हर बारी आपको लग रहा है कि मैं क्वेश्चन को रीड करते समय ही गलत इंटरप्रीट कर रहा हूँ डेटा को, ठीक है, या गल रीड करते समय ही हड़बड़ी कर रहा हूँ, तो फिर इस फर्स्ट वाले मेथड को ज़रा ज़्यादा ध्यान दो। हर चीज़ को आंखों के सामने लिखने की आदत रखो, इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स को लिखने की आदत रखो। थोड़ा टाइम जाएगा, लेकिन जब तक वो महारत मैंने कहा हासिल नहीं होती तब तक करना होगा, ठीक है guys. Next, make a habit of rechecking. खासकर गाइस कैलकुलेशन करते समय थोड़ा सा भले ही चंद सेकंड, 10 सेकंड एक्स्ट्रा जाने दो। अरे किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में अगर आपने 2 मिनट दे ही दिया है, 2 मिनट दे ही दिया है, 10 सेकंड से क्या फर्क पड़ेगा, बट कम से कम वो 3 मार्क जो श्योर है प्लस 3 वो श्योर हो जाएंगे ना, और ज़्यादा श्योर हो जाएंगे। अगर आपका कोई आंसर आ गया है, मान लो जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि मेरा आंसर अगर 1386 आ रहा है और ऑप्शन में जो मैंने 4 ऑप्शन दिए थे उसमें एक ऑप्शन 13 ये कुछ तो और था, ये कुछ तो और था, ये ऑप्शन 1368 था और ये ऑप्शन नन ऑफ दिस था। अब ये दो ऑप्शन तो थे ही नहीं, लेकिन गाइस 1386 कहीं ना कहीं 1368 से हम उससे कंफ्यूज हो जाते हैं और वो सेम लेटर्स देखकर बस इधर उधर थोड़ा बहुत डिजिट देखकर हम क्या करते थे, सेम डिजिट देखते हैं नम है ना, बस डिजिट का अदला बदली हुआ है हल्का सा, तो हड़बड़ी में उस पर टिक कर देते हैं, ठीक है गाइस। तो अगर ऐसी चीज़ें आपसे हो रही है और वही अगर आप 10 मिनट का रीचेकिंग देते है ना, 10 मिनट का अगर आप रीचेकिंग देते गाइस, तो हो सकता है ओ my God मेरे से गलती हो गई, 1386 आया मैंने 1368 पे कर दिया, शायद आप ये टिक भी हटाकर करेक्ट पे टिक कर देते।
तो इतनी मेहनत करके आपने ये आंसर लाया था, ऑलरेडी उसके लिए डेढ़ मिनट मान लो दे दिया था, डेढ़ दो मिनट, अब दस सेकंड और एक रीचेकिंग कर लेते तो गलत टिक से बच जाते ना। मान लो क्वेश्चन एक बार वापस पढ़ लेते तो जो मंथली के जगह उसने एनुअल पूछा है वो शायद आपके ध्यान में आ जाता, वो दस सेकंड की वजह से, है ना, रीचेकिंग करने की वजह से, तो आपका टाइम बच जाता। तो गाइस अगेन ये कब पता चलेगा आपको, जब आप बार बार ट्रैक रखोगे और आपको लग रहा है कि आप बार बार मिस्टेक्स कर रहे हो, तब फिर आपने ये रीचेकिंग की हैबिट डालना है। अगेन तब तक जब तक वो माइंड में फिट नहीं हो जाता कि हाँ अब मेरे को जो कैलकुलेशन है वो मैं सही कर रहा हूँ, हाँ अब मैं जो क्वेश्चन है सही पढ़ रहा हूँ, हाँ जो मैं ठीक है वो सही ऑप्शंस पे लगा रहा हूँ। तो जब तक वो चीज़ पूरी तरह कॉन्फिडेंटली क्लियर नहीं हो जाती तब तक रीचेकिंग की आदत रखो यार, जाने दो दस सेकंड, है ना। फिलहाल हमें देखो टाइम और एक्यूरेसी दोनों का खेल है cat exam फोड़ना मतलब, लेकिन फिलहाल फोकस पहला प्रायोरिटी हमेशा एक्यूरेसी पे आएगा, सेकंड फिर टाइम पे खुद ब खुद वो प्रैक्टिस से होता रहेगा, ठीक है। तो रीचेकिंग की आदत डालो guys. And last but not the least, be calm while reading, solving and marking an option. आपको काम रहना, मैं नहीं बोल रहा हूँ कैजुअल, कैजुअल तो बिल्कुल नहीं, याद रख लूंगा, है ना, मन ही मन कैलकुलेशन कर लूंगा, उतना एक्सपर्टीज नहीं है फिर भी चले जा रहे हो, याद रख लूंगा वाली एटीट्यूड से तो गलत है। कैजुअल नहीं रहना बट काम रहना यार। अगर आपको कोई क्वेश्चन ऐसा दिख गया, अरे ऐसे टाइप के क्वेश्चन तो मैंने कर लिया, तो ठीक है, मन ही मन भगवान का शुक्रगुजार रहो कि चलो भाई अच्छा एक पहला क्वेश्चन तो अच्छा मिल गया कैट में, उसको सॉल्व करो, लेकिन काम अप्रोच से। हो सकता है आगे हल्की सी गुगली ट्विस्ट रहे तो काम रहोगे तो समझ जाएगा। So be calm while reading, solving, reading क्यों? क्योंकि तब आप वो Reading वाली मिस्टेक को अवॉइड करोगे, सॉल्विंग तब आप कैलकुलेशन मिस्टेक को अवॉइड करोगे, एंड मार्किंग यानी सही ऑप्शन पे टिक करोगे। तो ये तभी होगा गाइस जब आप मन ही मन काम रहोगे, ज़्यादा प्रेशराइज भी नहीं रहोगे, पैनिक, और ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट भी नहीं रहोगे, अरे यार कितना इजी क्वेश्चन आ गया, ठीक है, काम एंड कंपोज्ड, ठीक है गाइस। तो ये है ओवरऑल आज के वीडियो की कहानी। अगर तीन टाइप की मिस्टेक Reading, मैंने कहा ना कोई टॉपिक आपने पढ़ा ही नहीं वो सिली मिस्टेक नहीं है, उससे रिलेटेड जो भी मिस्टेक आप करोगे तो वो तो आपने मिस्टेक ही करी है, वो तो आपको आ ही नहीं रहा था, आपने ज़बरदस्ती अटेम्प्ट किया और कुछ तो मिस्टेक कर दी, that is mistake. तो उसके लिए आपको टॉपिक पूरा पढ़ना होगा। लेकिन सिली मिस्टेक क्या है, रीड गलत किया या Reading करते समय कुछ गलत डेटा इंटरप्रिट कर लिया हड़बड़ी में। Second calculation mistake, third again जो मैंने कहा गलत आंसर पे टिक करना, सब सही आने के बाद भी, तो उसको भाई अवॉइड कैसे करना है, तो सिंपल ये छह टिप्स याद रखो गाइस। सबसे पहले तो डेटा को लिखना शुरू करो, जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है एटलीस्ट उसको लिखना शुरू करो। फिर 20 मिनट कैलकुलेशन हर दिन, वो भी रैंडम, किसी दिन परसेंटेज सॉल्व कर रहे हो, some percent of something, some percent of something, किसी दिन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर रहे हो, किसी दिन दो वेरिएबल सॉल्व कर रहे हो, किसी दिन मल्टीप्लीकेशन डिवीजन कर रहे हो।
करते रहो 20 मिनट रोज, ठीक है। जब आपको लग रहा है कि आप कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा सिली मिस्टेक कर रहे हो तो 20 की जगह 30 भी करना पड़े तो करो, ठीक है। उसके बाद गाइज माइंड कैलकुलेशन अगेन जब तक एक्सपर्टीज नहीं आती, माइंड कैलकुलेशन आगे चलकर आपको करना ही पड़ेगा टाइम बचाने के लिए। लेकिन मैंने कहा ना पहला फोकस एक्यूरेसी पे, तो जब तक वो कॉन्फिडेंस नहीं आता माइंड कैलकुलेशन को अवॉइड करो, रफ वर्क करो, रफ वर्क करो, ठीक है। Keep track on your silly mistake pattern so that आपको समझे कि इन तीन में से सबसे ज़्यादा मिस्टेक आप कौन से टाइप में कर रहे हो और उस पर फिर आप ज़्यादा फोकस करो। सो ट्रैक रखो प्रैक्टिस करते समय, मॉक देते समय कि आप ज़्यादा सिली मिस्टेक कहाँ कर रहे हो। देन गाइज जब तक आपको वो एक कॉन्फिडेंस मनी मन नहीं आता कि हाँ मैंने सिली मिस्टेक करना ज़ीरो कर दिया या कम से कम बहुत कम कर दिया है, तब तक क्वेश्चन को, आंसर को, ऑप्शंस को रीचेक करने की आदत डालो कि मैंने सही से पढ़ा ना, मैंने सही से तो सॉल्व किया, मैंने सही तो टिक किया। और गाइज ये सब चीज़ें धीरे धीरे सेटल हो जाएगी जब आप क्वेश्चन पढ़ते समय, सॉल्व करते समय और मार्क करते समय काम रहोगे। तो that's it guys, this is all about today session, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा ना ये सबसे ज़्यादा रिस्की, क्योंकि आप टाइम अपना इन्वेस्ट करते हो जो पूरी तरह वेस्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो तीन मार्क भी गए और जो निगेटिव मिले वो एक्स्ट्रा और अलग से आपका पूरी तरह ड्रॉबैक, ठीक है। सो गाइज अवॉइड करो सिली मिस्टेक को, इसको हल्के में ना लो और इस वीडियो को गाइज डेफिनेटली इंप्लीमेंट करो अपने ओवरऑल प्रिपरेशन जर्नी पे। Thank you so much guys, कैसा लगा बताना। टिल देन मिलते हैं next session. Bye bye, good day, take care, enjoy.